एन आर कॉम्टेटिव क्लासेस में मैं हैमंद कुमार सर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तो आज हम पढ़ने वाले हैं साधारन ग्याज भागतो इससे पहले मैंने भाग एक पढ़ाया था उसमें सारे फॉर्मूले बता दिये थे अब भाग दो स्टार्ट करते हैं पहला फुश्चन आज का एक धन रासी बीस बरस में अपने की दो गुनी हो जाती है वो कितने बरसों में अपने की चार गुनी हो जाएगी देखिए बीस बरस में अपने की दो गुनी हो जाती है सौ से दो सो मान लिया दो गुना हो गया कितने बरस लगे बीस बरस हमें सौ से दो सो कितना ब्याज मिला सो रुपए बीस बरस में मिला भाग दे दिया हमने तो दर कितनी आई पांच परसेंट अब हमें कितने बरसों में अपने की चार गुनी हो जाएगी सौ से चार गुना मतलब चार सो ब्याज कितना मिला तेन सो किस दर से मिल रहा है पांच परसेंट तो पांच परसेंट से भाग दे दिया साथ वर्स यही हमारा आंसर है मैंने आपको फॉर्मूला भी बताया था कि T1 बटे T2 बराबर N1 माइनस 1 N2 माइनस 1 T1 मतलब पहला समय तो 20 वर्स T2 दूसरा समय तो कितना है वो हमें ग्यात करना है N1 पहला गुना दो गुना तो दो मेंसे गया एक N2 दूसरा गुना चार मेंसे गया तीन बीस ती सहाथ बराबर T2 किलियर है न अगला कुश्चन देखो यह गुना बाला एक मैंने पहले वीडियों बता दिया था यह यह बता दिया काफी है चीक और आप प्रेटिस कर ले ना जो नहीं मैंने आप पूछ ले अगला कुश्चन देखो किसी धन के किसी धन के साथ वर्ष और दस वर्ष के साधरन ब्याजुन का अंतर एक सो पचास रुपए है यदि ब्याज की दर यदि ब्याज की दर पांच प्रसत बारसिक हो तो वह धन ग्याद कीजिए चीक है हल देखो दर इंटू समय ब्राबर क्या होता है कुल ब्याज चीक है अब हमारे पास समय कितना है इंटू समय कितना है दस बारस ठीक है अब दर कितनी है पांच परसेंट यहां से साथ पांच परसेंट ब्याज मिला और यहां से पचास परसेंट ब्याज मिला यहां अंतर कितने का हो गया? 15 परसेंट, जो हमें कितना दे रखा है? 150 हो गया, किलियर है ना? 1 परसेंट कितना हो गया? 150 बटे 15 हमें चाहिए 100 परसेंट, कितना आया? 1000 रुपाई, किलियर है ना? खीक है? अगला कुश्चन देखी अगला कुश्चन है एक धन का दोस्तों आप आराम से वीडियो देखा करो, जो ना समझ मैं हो पूछ लेना एक धन का 4 प्रतिसत बारसिक ब्याच की दर से तीन बरस के ब्याच उसके पंच बरस के ब्याच से चार सो रुपए कम है वह धन ग्याद कीजिए अब देखो दर कितना है चार परसेंट समय कितना है तीन बरस कितना ब्याच मिला बारे परसेंट दर कितनी है चार परसेंट समय कितना है पांच बरस तो ब्याच कितना मिला बीस परसेंट देखो यहाँ पर कितना अंतर है, 8% का, जो हमें कितना दे रखा है, 400 रुपर, एक परसेंट कितना हो गया, 400 बटे आठ, हमें चाहिए, 100%, 8, 5, 4, 5,000 रुपर, किलियर है, यही हमारा मूलता है, ठीक, अगला कुश्चन देखे हैं, अगला कुश्चन देखो, एक ब्यक्ती ने बैंक से 8,000 रुपर, इस सर्थ पर उधार लिए, कि पहले 5 वर्स के लिए 6%, अगले 3 वर्स के लिए 8 परसत, तता इसके बाद 8 वर्सों के लिए 10 परसत बारसिक ब्यास लगेगा, यदि वो 12 वर्स के अंतर में उधार लोटाए, त उसे कितना ब्यास देना होगा, अब आपको ये देखना है कि टोटल टाइम कितना दे रखा है, 12 वर्स, ये ध्यान रखना है आपको, देखो, यहाँ पर लिखा है कि पहले 5 वर्स के लिए 6%, 5 वर्स के लिए 6%, तो कितना ब्यास दे दिया, 30%, आगे बोला है, 3 वर्स के लिए आठ परसेंट, तीन बर्स के लिए 8 परसेंट, तो कितना दे दिया, 24 परसेंट, ठीक है, अब देखो, हमें 12 बर्स में हिसाब करना है, 8 बर्स यहां हो गए, तो यहां पर समय कितना लेना है, 4, और दर कितनी चल रही है हमारी, आगे की जो टाइम हो, उसके लिए 10 परसेंट च हमें समय तो चारी वर्स लेना है न, तो कितना हो गया, 40 परसेंट, टोटल कितना हो गया, 4, 4, 2, 6, 3, 9, मतलब 94 परसेंट हमें, ब्यास देना है, तो 8,000 का हम 94 परसेंट निकाल देते हैं, दो जीरो से दो जीरो, जीरो, अट चोग 32 की दो हांसुल की, तिन दो आट 72 परसेंट, तो 7520 रुपए हमने क्या दिया, ब्यास, केलियर है न, ठीक, अगला कुश्चन देखो, किसी धन रासी पर, पहले दो बरस के लिए 4 परसेंट, अगले 4 बरसों के लिए 6 परसेंट, और इससे अधिक समय के लिए 8 परसेंट, बारसिक ब्यास जोड़ा के है, यदि 9 बरसों में कुल साधरन ब्यास 1120 रुपए हो तो, वो धन रासी क्यान क देखो, हमें हिसाब कितने बरसों में करना है, 9 बरसों में, देखो, 2 बरस के लिए कितना मिला है, 4 परसेंट, कितना ब्यास मिल गया, 8 परसेंट, आगे 4 बरसों के लिए 6 परसेंट, कितना ब्यास मिल गया, 24 परसेंट, अब देखो, हमें हिसाब 9 साल में करना है, और ये 6 ब 47 और 8 56 परसेंट हमें क्या मिला ब्याज जो 56 परसेंट हमें ब्याज मिला है वो कितना दे रखाए 1120 रुपए एक परसेंट कितना हो गया 1120 बटे 56 हमें चाहिए 100 परसेंट 56 दूना 112 दो हजार रुपए यही हमारा मोल दाने केलियर है ना छीक अगला कुश्चन देखो गोपाल ने 5000 रुपए आनसिक रूप से 4 परसेंट 5 परसेंट बारसिक दरों पर दो लोगों को धार दिया दो बर्स बाद उसे 4.2 परसेंट बारसिक औसट दर से ब्याज प्राप्त हुआ चार प्रसत की दर पर दिया गया धन ग्यान कीज़े देखो जब हमारे पास 3 प्रतिसत हों तो हम मिस्रंड से हल कर सकते हैं सी विदी से मिस्रम की विदी से पहला प्रसत यहां लिखते हैं दूसरा प्रसत यहां लिखते हैं और कुल टोटल प्रसत को बीच में लिखते हैं ठीक है अब इस तरीके से घटाते हैं इधर से इधर और इधर से इधर चार दसमलब दो मैंसे चार गए तो कितना बचा किस अनुपात में पूझी है चार और एक के में है देखो टोटल पैसा कितना है पांच हजार है ठीक है जिसके लिए निकालते उसके लिए गुणा कर देते हैं चार और एक पांच चार प्रस्त का अनुपात कितना है चार और पांच प्रस्त का अनुपात कितना है एक पांच से पांच कट गया तो चार का एक हजार से गुणा किया तो चार हजार अब इसी तरीकी से एक के लिए निकालेंगे तो पांच हजार गुड़े एक बटे पांच कितना आ गया एक हजार तो पांच प्रसत की दर पर कितना धन है एक हजार रोपए और चार प्रसत की दर पर कितना धन है चार हजार रोपए किलियर है हमें चार प्रसत की दर पर ज्याद करना था तो ये हमारा आंसर है क्लियर है जब हमारे पास तीन प्रसत होते हैं तो किस विदी से हल कर सकते हैं मिश्रण की विदी से ठीक अगला कोश्चन देखो एक ब्यक्ती ने 15,000 रुपए का कुछ वाग 15 प्रसत और सेज वाग 10 प्रसत बारसिक ब्याज की तर पर उधार दिया ब्यक्ती को कुल पर 12 प्रसत और सत बारसिक दर से वियाज प्राप्त हुआ 10 प्रसत की दर पर दिया गया धन ज्यान की मैंने अभी आपको बताया था कि जब हमारे पास तीन प्रसत हों तो हम मिश्रण की विदी से हल कर सकते हैं पहला प्रस्षत कितना है 15, दूसरा प्रस्षत कितना है 10, और कुल टोटल प्रस्षत कितना है 12, ठीक, 12 में से 10 गए 2, और 15 में से 12 गए 3, मतलब 2 और 3 के अनुपात में पूजी है, ठीक है, हमें 10 प्रस्षत की तरपर निकालना है, क्लियर है न, ठीक, तो 3 के लिए निकालना ह हैं हमारे पास 15,000 रुपए निकालना किसके लिए है तीन के लिए तीन और दो पांच पांच ती पंदर तीन तरह का 9,000 रुपए तो दस प्रस्षत की दर पर कितना है धन 9,000 रुपए किलियर है न ठीक अगला कुश्षन देखो तीन बरस बात दे 1092 रुपए बरावर बारसे किस्तों में चुकाना है यदि साधरन व्याज की दर बारे प्रस्षत बारसे को तो प्रतिक किस्त का मान ज्यान कीजिए अब देखो किस्त के लिए मैंने फॉर्मूला बताया था कि किस्त बरावर फॉर प्रंूला क्या होता है दे रेंट इंटू हंड्रेट अपोन हंड्रेट टी प्लस आर् टी टी माइनस 20 अपोन 2 दे रेंट कितना है हमारे पास 902 रुपए इनटू 100 ठीक है, 100 into t, 100 गुड़े, समय कितना है हमारे पास, 3 प्लस r t, r हमारे पास कितना है, 12, वो 12 का 3 से गुड़ा होगा, तो 36 ठीक है, ब्रैकेट के अंदर, t कितना है 3, 3 में से 1 जाएगा, तो 2 से 2 कट जाएगा, कुछ नहीं, तो 1 बचा किलियर है, 1092, गुड़े, सो बटे, सोती, 336, 336, चार से काट दें, तो 25 पर, चार से काटा, 4, 32, एक बचिया, 4,16, बारे से काटा, 12, 74, बारे नम्मा, 108 वो बारे कम बारा, साथ से गाटा, 13 बार 25 ती पिचतर की 5, 600 की 7, 25 से कम 25, 7, 32, तो 325 रुपए हमारी क्या आगई, किस, यही हमारा आंचर है, किलियर है, ठेक है अगला कुश्चन देखिए, ब्याच की किस दर से कोई धन, 4 वर्स में, 928, तता 6 वर्स में, 992 रुपए हो जाएगा, इस तरीके का, एक कुश्चन मैंने, पहले भाग में कराया था, ठीक है, हो जाएगा, का मतलब होता है, मिस्र धन, अब मिस्र धन बराबर क्या होता है, म मतलब, अब कितना हुआ है, 928 रुपए, मिस्र धन हो गया है, मतलब इसमें मूल धन होगा, और कितने वर्स में हुआ है, 4 वर्स में, तो 4 वर्स का, ब्याज होगा, क्लियर है न, अब 992 रुपए हो जाता है, तो इसमें मूल धन होगा, और 6 वर्स का, ब्याज होगा, यह हम हमारा 2 वन गया. समीः करण 2 मैसे एक को घटा दीती हैं. 6 साल मैसे मूलधन से तो मूलधन कतम हो गया. 6 मैसे 4 साल जाए में तो दो वर्ष का क्या बचा. ब्याज, बारे मैं से 8 गई, 4, 9 मैं से 3 गई, 64 रुपए, दो से काट दिया, 32 रुपए हमारा क्या आगया, ब्याज, यह हम बैल्यू या तो यहां रख सकते हैं, और यहां रख सकते हैं, ठीक है, तो 928 बराबर मुल्धन, प्लस 4 बुड़े 32, ठीक है, 928 माइनस, 4 दून 8 और चारती बारा, 128 रुपए, मुल्धन, उदर की संकेदर माइनस में आएगी, 0, 0, 8, 800 रुपए हमारा क्या है, मुल्धन, अब दर निकालने के लिए हम जानते हैं, कि हमें ब्याज एक बरस में कितना मिला है, 32, कितने रुपए पर मिला है, 800 पर इंटू, 100 प्रसत, 2,0 से 2,0, 8, 32, चार प्रसत हमारी क्या चल रही है, किलियर है, दोस्तो, साधारन ब्याज, कापी अच्छा टॉपिक है, मैंने दो भाग में लगवग कंप्लीट पढ़ा दिया है, लगवग सारी टाइप हो गए है, फिर भी अगर कोई टाइप अगर आपसे नहीं बनता है, तो आप मे शो खाल में लगशन प송ारे दोस में लिवरा आपड़ा है, कbor बस्तो, से कर दो खाल आपना है, तो आपति आप में लगवग सारी क कि याजय साथ, वाशनां भावभा ओांब्यार याम के यागर डहता है, अगल भी वाग किया दोस्तो, समक्लीपिक है, मैं लहता है, बहता ह